हेलो एवरिवान और वेलकम टू योट्यूब चैनल माइनेम इश्रियान शॉल लेकर आगया हूँ आप सभी के लिए एक न्यूज रिलेट वीडियो मगर उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किस बात की देरियार चैनल को सब्सक्राइब करो साथी साथ बैल आइकन को भी प्रेस कर दो ताकि ऐसी इंट्रिस्टिंग वीडियो आपको एक ही चैनल पर मिलती रहें दोस्तों भारतिय नागरे कुलबूशन जादफ के मामले में पाकिस्तान बड़ा फैसला लेने जा रहा है सूत्रों के मुदाबिक जादफ के मामले को सिविलियन कोर्ट में चलाने के लिए आर्मी एक्ट में बदलाव किया जाएगा इसके बाद जादफ को अपनी गरफतारी के लिए सिविलियन कोर्ट में अपील करना होगा इससे पहले पिछले महीने भारतिय नागरे कुलबूशन जादफ के केस में इंटरनेशनल कोर्ट अफ जस्टिस ने पाकिस्तान को फटकार लगाई दोस्तों, ICG के अध्यक्ष जच अब्दुल्ला कावी यूसूफ ने UN जनरल असेंबली को जानकारी देते हुए बताया कि कुलबूशन जादफ के मामले में पाकिस्तान ने वियना कंवेंशन के अनुछिद 36 के तहत अपने दायत्वों का निर्वहन नहीं किया कोट ने ये भी खा कि वियना कंवेंशन में कहीं इस बात का जिक्र नहीं है कि जासूसी के आरोप का सामना कर रहे शक्स को काउंसलर एक्सिस नहीं दिया जाता कोट ने कहा कि इसलिए पाकिस्तान को हराल में कुलबूशन जादव मामले में काउंसलर एक्सिस देना चाहिए था अपरेल 2017 में कुलबूशन जादव को जासूसी और आतंगवाद के आरोप में पाकिस्तानी सेने अदालत ने मौत की सज़ा सुनाई थी अब्दुल्ला कावी एहमद यूसफ की अद्धिक्शतावानी बेंच ने की इस मामले में सजा पर पुनर विजार करने का सैस्का सनाई था दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए अपक्त बहुत देने बाद अगली वीडियो में फिर मिलते हैं तब तक ली खुश रहे हैं आबाल रहे हैं और दोस्तों का ख्याल नहीं